हेलो दोस्तों, आपका न्यू STUDY ZONE में स्वागत है। हम आपके सामने जनरल नॉलेज के कुछ क्वेश्चंस लेके आए हैं जो UPSSSC द्वारा एग्जाम में पूछे गए हैं। वीडियो अच्छी लगे तो सभी लोग लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल को। तो इसी के साथ आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं हम। हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित किस क्रम में भारत आए? टॉमस रो, फहान, हुएनसॉन्ग। यानी सबसे पहले क्रम से आपको लगाना है कौन आया है। सबसे पहले आपके फहान आए हैं। फहान आपके चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में आए थे। उसके बाद आपके हुएनसॉन्ग हर्षवर्धन के शासनकाल में आए थे 630 से 643 ईस्वी तक। फिर आपके टॉमस रो जो है 1615 से 1617 ईस्वी में आए थे जहांगीर के शासनकाल में। तो सबसे पहले आपके कौन आए? फहान, यानी option second, first and D चला गया आपका, बी और सी। फिर उसके बाद देन थर्ड, तो आपका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा यहाँ पे, सेकेंड थर्ड फर्स्ट। फहान आपके 339 से फोर, अ, 412 के समय के बीच थे चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में। हुएनसॉन्ग 630 से 643 ईस्वी तक के थे हर्षवर्धन के शासनकाल में। टॉमस रो आपके 1615 से 1617 ईस्वी के बीच थे जहांगीर के शासनकाल में। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है, सिराजुद्दौला किस युद्ध में अंग्रेजों से पराजित हुआ था? बक्सर, प्लासी, वांडीवाश, इनमें से कोई नहीं। सिराजुद्दौला आपका बक्सर के युद्ध, अ, प्लासी के युद्ध में पराजित हुआ था। ऑप्शन बी आपका राइट होगा। बक्सर का युद्ध कब हुआ था? 1764 ईस्वी में। प्लासी का युद्ध आपका कब हुआ था? 1757 ईस्वी में। और वांडीवाश का युद्ध, ये मैंने पूछा था आप सभी से, कमेंट में बताइएगा, किसी ने भी जवाब नहीं दिया। 1760 ईस्वी में हुआ था। क्लियर? प्लासी के युद्ध में आपके सिराजुद्दौला और अंग्रेजों के बीच, बीच हुआ था। बक्सर का युद्ध आपका मीर कासिम, सुजाउद्दौला, शाह आलम द्वितीय और अंग्रेजों के बीच हुआ था। ये तीन एक साइड थे और अंग्रेज एक साइड थे। वांडीवाश का युद्ध 1760 ईस्वी में फ्रांसीसी एवं अंग्रेजी सेना के मध्य हुआ था।
तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी राइट होगा, सिराजुद्दौला प्लासी के युद्ध में पराजित हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन हड़प नीति का कट्टर समर्थक था? Lord Wellesley, Lord Dalhousie, Lord Minto, Lord Hastings. तो हड़प नीति का कट्टर समर्थक कौन था? लॉर्ड डलहौजी। ऑप्शन बी आपका राइट है। डलहौजी का कार्यकाल आपका था 1848 से 1856 ईस्वी तक। डलहौजी ने राज हड़प नीति अपनाई थी, जिसके तहत इन्होंने सबसे पहले सतारा, जैतपुर, संबलपुर, बघाट, उदयपुर, झांसी, नागपुर, अवध का विलय किया। डलहौजी के समय ही प्रथम रेल मुंबई से थाने के मध्य अठारह सौ तिरपन ईस्वी में चलाई गई। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, प्रथम रेल कहाँ से कहाँ तक चलाई गई? मुंबई से थाने, कब? अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। तो यहाँ पर ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। हड़प नीति आपकी किसकी है? लॉर्ड डलहौजी की। नेक्स्ट, भारतीय इतिहास में धन्वंतरी कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य के प्रसिद्ध सेनापति, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के सभा को सुशोभित करने वाले प्रसिद्ध चिकित्सक, हर्ष के समय के एक प्रसिद्ध नाटककार या नन ऑफ this, इनमें से कोई नहीं। भारतीय इतिहासकार में धन्वंतरी कौन थे आपके? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की सभा को सुशोभित करने वाले प्रसिद्ध चिकित्सक थे। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, मौर्यकालीन भारत के विवरण वाली इंडिका के लेखक कौन है? यानी इंडिका जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है, ये आपसे पूछा है। तो मेगस्थनीज है। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट है। मेगस्थनीज की पुस्तक रचना है आपकी इंडिका। फहान की रचना है हुकुकी, हुएन सॉन्ग की है सीयू की। तो यहाँ ऑप्शन ए आपका राइट हो गया है। नेक्स्ट, साइमन कमीशन किस वर्ष भारत में प्रथम बार आया? 1925, 1926, 1919, 1928। तो साइमन कमीशन आपका प्रथम बार कब भारत आया था? 1928 ईस्वी में। अगर ये पूछा जाए गठन कब हुआ था तो 1927 ईस्वी में। इस कमीशन के अध्यक्ष कौन थे? सर जॉन साइमन थे। इस कमीशन के सभी सदस्य ब्रिटिश थे। यह दल फरवरी 1928 को भारत पहुंचा था। भारतीयों को सदस्य न बनाए जाने के कारण क्या हुआ था? इसका विरोध हुआ था, इसीलिए साइमन गो बैक के नारे लगाए गए थे। ऑप्शन यहाँ पे डी राइट हो जाएगा 1928। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किस अधिवेशन में ऐतिहासिक पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था? बंबई, लाहौर, कराची, लखनऊ। तो पूर्ण स्वराज की मांग आपकी लाहौर अधिवेशन में की गई थी और ये लाहौर अधिवेशन आपका जवाहरलाल नेहरू 1929 में हुआ था। क्लियर? कांग्रेस सम्मेलन स्थल और देख लेते हैं। सबसे पहले आपका कहाँ हुआ था? बंबई में हुआ था। इसके अध्यक्ष कौन थे? व्योमकेश चंद्र बनर्जी। अठारह ईस्वी में कांग्रेस की स्थापना हुई थी। लखनऊ में कौन थे? अंबिका चरण मजूमदार थे। 1916 का अधिवेशन है ये। गरम दल और नरम दल कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग के मध्य समझौता, ये इसमें दो कार्य इसमें हुए थे। लाहौर अधिवेशन आपका 1929 में हुआ था, इसमें पूर्ण स्वराज का नारा यानी मांग की बात की गई थी। कराची अधिवेशन वल्लभ भाई पटेल थे 1931 में, इसमें हुआ क्या था, कार्य क्या था, मूल अधिकारों तथा आर्थिक कार्यक्रमों की संकल्पना पारित की गई थी। ये सारे आपके अधिवेशन जितने भी हैं कांग्रेस के इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहला बम्बई में हुआ था, व्योमकेश व्योम सॉरी व्योमकेश चंद्र बनर्जी आपके इसके अध्यक्ष थे। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा B, Lahore. Next, match the following. Indian National Army Lala Hardayal, Ghadar Party Subhash Chandra Bose, Mitra Mela V D Savarkar, Home Rule League Annie Besant. तो ज़रूरी नहीं आपको सारे पता हो, जो पता है सबसे पहले उनको मिलाइए। तो गदर पार्टी आपकी किसकी है? लाला हरदयाल, यानी बी का फर्स्ट। बी का फर्स्ट सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन में है, तो ऑप्शन बी ही आपका राइट हो गया। ए का टू, इंडियन नेशनल आर्मी आपके सुभाष चंद्र बोस की है। मित्र मेला आपका वी डी सावरकर का है। होम रूल लोक होम रूल लीग आपका एनी बेसेंट का है। तो ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। गदर पार्टी की स्थापना वर्ष अगर पूछ ले तो 1913, मित्र मेला 1899, होम रूल लीग 1916 और इंडियन नेशनल आर्मी 1943 में इन सब का स्थापना वर्ष है। नेक्स्ट, निम्न में से किसने महात्मा गांधी के, के खिलाफत आंदोलन से जुड़ने का विरोध किया था? खान अब्दुल गफ्फार खान, फजलुल हक, मोहम्मद अली जिन्ना, अब्दुल कलाम आज़ाद। तो महात्मा गांधी के खिलाफत आंदोलन से जुड़ने का विरोध किसने किया था? मोहम्मद अली जिन्ना ने किया था। खिलाफत आंदोलन आपका 1920 से 1921 का है।
मोहम्मद अली और शौकत अली के नेतृत्व में शुरू हुआ था। इस समय आंदोलन के प्रथम होने प्रारंभ होने का कारण तुर्की के खलीफा के पद को समाप्त करना था। अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी। तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ राइट हो जाएगा, मोहम्मद अली जिन्ना इसके खिलाफत आंदोलन के विरोध थे। वीडियो अच्छी लग रही हो तो सभी लोग लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए चैनल को। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा क्रांतिकारी संगठन काकोरी षड्यंत्र केस में शामिल था? गदर पार्टी, अनुशीलन समिति, Abhinav Bharat group, Hindustan Republic Republican Association. आपको बताना है क्रांतिकारी संगठन काकोरी षड्यंत्र केस में शामिल था। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट हो जाएगा आपका, Hindustan Republican Association. Ghadar party की स्थापना अभी बताया 1913 ईस्वी में हुई थी। संस्थापक आपके कौन थे? लाला हरदयाल एवं सोहन सिंह भाकना, इनका ज़्यादा नाम आता है। अनुशीलन समिति आपके 1907 की है, इसके संस्थापक है बारीन्द्र घोष और भूपेंद्र नाथ दत्त। अभिनव भारत ग्रुप आपका 1904, विनायक दामोदर सावरकर यानी वी डी सावरकर आपके इसके संस्थापक थे। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन 1924 का है। सचिंद्र नाथ सान्याल, राम प्रसाद बिस्मिल, चंद्रशेखर आजाद इसके संस्थापक थे। और हिंदुस्तान सोशलिस्टिक रिपब्लिकन एसोसिएशन आपका 1928 का है, चंद्रशेखर आजाद और भगत सिंह इसके संस्थापक थे। तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा डी राइट हो जाएगा, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन 1924। नेक्स्ट, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना है? गोदावरी, कृष्णा, गंगा, कावेरी। तो यहाँ पे नागा अर्जुन, अर्जुन आपके कृष्णा नदी के, कृष्ण नदी पर बांध बना है नागार्जुन सागर बांध। ऑप्शन बी आपका राइट है। गोदावरी नदी पर कौन सा बांध है? पोलावरम सिंचाई परियोजना है आपकी। गंगा नदी पर जो, जो आ, ये रामगंगा जो परियोजना है आपकी रामगंगा नदी पर, और रामगंगा आपकी गंगा की सहायक नदी है। शिव समुद्रम परियोजना पूछा जाता है, ये किस नदी पर है? कावेरी नदी पर बना हुआ है। मेट्टूर बांध पूछे तो मेट्टूर बांध भी आपका कावेरी नदी पर है।
तो यहाँ पर ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, कृष्णा नदी, नागार्जुन सागर बाँध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट पर प्रथम बार चढ़ाई किस वर्ष की गई? सबसे पहली पूछा है। सबसे पहली बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में हुई थी, 1953। माउंट एवरेस्ट पर पहली बार चढ़ने वाली शेरपा तेंजिंग नार्गे एवं एडमंड हिलेरी थे, जिन्होंने यह फतेह वर्ष उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में किया था। बछेंद्री पाल जो थी वो प्रथम भारतीय महिला थी जिन्होंने एवरेस्ट पर चढ़ाई की। अरुणिमा अरुणिमा सिंह जो थी वो कृत्रिम पैरों से एवरेस्ट पर चढ़ाई पूर्ण की थी इन्होंने। तो ऑप्शन आपका बी राइट हो गया 1953। नेक्स्ट, भरतपुर में स्थित पक्षी अभयारण्य राष्ट्रीय उद्यान का नाम है। भैंसरो भैंसरोड़गढ़ अभयारण्य, दर्रा अभयारण्य, केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान, घाट प्रभा अभयारण्य। तो आपका केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो है ये भरतपुर में स्थित है, भरतपुर यानी राजस्थान में। यहाँ पर ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। घाट प्रभा पक्षी अभ्यारण्य बेलग्राम कर्नाटक में स्थित है। इसे पहले मुकुंदरा हिल्स नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता था। भैंसरोगढ़ अभ्यारण्य जो है आपका चित्तौड़गढ़ राजस्थान में स्थित है। तो भरतपुर में आपका केवलादेव है। नेक्स्ट, भिलाई इस्पात संयंत्र के लौह अयस्क का स्रोत है। दल्ली राजहरा, कोरबा, उमरिया, राज राजनांदगांव। तो भिलाई इस्पात संयंत्र के लौह अयस्क का स्रोत है आपका दल्ली राजहरा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए दर्रों और उनके स्थानों का कौन सा जोड़ सही नहीं है, ये आपसे पूछा है। जोजिला दर्रा जम्मू कश्मीर में है, सही है। बारालाचापा दर्रा, शीप किला दर्रा उत्तर प्रदेश में नहीं, हिमाचल प्रदेश में है आपका। थांगला दर्रा, नीति पास, लिपुलेख ये आपके हिमाचल प्रदेश में है, नहीं, ये कहाँ है आपके लिपुलेख और नीति पास? उत्तराखंड में है। नाथुला और जेलपा दर्रा जो है आपके सिक्किम में है। तो यहाँ पे ऑप्शन आपसे पूछा था कौन से सही नहीं है, तो सेकंड एंड थर्ड। देखते हैं option, first second, second third, third fourth, first second third. तो यहाँ पर ऑप्शन बी आपका राइट होगा। जोजिला और बुर्जिल दर्रा आपको बताया जम्मू कश्मीर में, बारालाचा शिप किला हिमाचल प्रदेश में, नीति माना लिपुलेख आपके उत्तराखंड में है, नाथुला और जेलपा सिक्किम में है, थांगला आपका लद्दाख में है। ऑप्शन यहाँ पर बी आपका राइट हो गया। नेक्स्ट, किसके बढ़ने के फलस्वरूप निजी निवेश में वृद्धि की अधिक संभावना होगी? ब्याज दर, शेयरों की कीमत, नई पूंजी पर अनुमानित प्राप्ति, व्यक्तिगत कर। किसके बढ़ने पर फलस्वरूप निजी निवेश में वृद्धि की अधिक संभावना होगी? तो यहाँ पर ऑप्शन आपका सी राइट होगा, नई पूंजी पर अनुमानित प्राप्ति। Option C is right. Next, Bharat की राष्ट्रीय आय का आकलन करने वाली संस्था है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, central statistical organisation. Option D यहाँ पर राइट है। इसकी स्थापना 1951 में हुई थी। सीएसओ का मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में है। ये दोनों इंपॉर्टेंट बातें याद रखिएगा। 1951 में इसकी स्थापना हुई थी और हेडक्वार्टर इसका मुख्यालय आपका न्यू दिल्ली में है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट, सेवा क्षेत्र का दूसरा नाम क्या है? तृतीयक, प्राथमिक, द्वितीयक, कृषि। तो से, छे, सेवा क्षेत्र का दूसरा नाम आपका है तृतीयक, ऑप्शन नंबर ए। प्राथमिक क्षेत्र आपका कृषि में आता है, कृषि आपका प्राथमिक में आता है, द्वितीयक में आपका उद्योग उद्योग आता है और तृतीयक में आपका सेवा क्षेत्र आता है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में श्वेत क्रांति के जनक के रूप में कौन जाना जाता है? Balwant Rai Mehta, doctor Verghese Kurien, M S Swaminathan, Norman Edberg. तो यहाँ पर श्वेत क्रांति के जनक आपसे पूछा है, तो श्वेत क्रांति के जनक हैं doctor Verghese Kurien. Option B यहाँ पर राइट होगा। श्वेत क्रांति का संबंध आपका किससे है? दुग्ध उत्पादन से है। बलवंत राय मेहता का संबंध किससे है? पंचायती राज व्यवस्था से है। एम एस स्वामीनाथन भारत में हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं। तो ऑप्शन वहां पे आपका बी राइट हो गया, श्वेत क्रांति के जनक डॉक्टर वर्गीस कुरियन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में आर्थिक सुधार 1991 के दौरान प्रधानमंत्री कौन थे?
तो यहाँ पर आपका कौन सा ऑप्शन राइट होगा? पीवी नरसिम्हा राव, अटल बिहारी वाजपेयी, डॉक्टर मनमोहन सिंह, इनमें से कोई नहीं। तो पीवी नरसिम्हा राव जो है आर्थिक सुधार 1991 के दौरान प्रधानमंत्री थे, पीवी नरसिम्हा राव। और वित्त मंत्री कौन थे? Doctor Manmohan Singh. Next question आपका, भारत के संविधान में इनमें से क्या राज्य सूची में सम्मिलित नहीं है? राज्य सूची में सम्मिलित नहीं है ये आपको बताना है। पुलिस, कानून और व्यवस्था, जेल, दंड प्रक्रिया संहिता। तो राज्य सूची में आपका ऑप्शन डी नहीं सम्मिलित है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, दंड प्रक्रिया संहिता आपकी राज्य सूची में सम्मिलित नहीं है, ये आपकी समवर्ती सूची में है। तो यहाँ ऑप्शन डी आपका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से क्या भारतीय संविधान की मुख्य विशेषता नहीं है? अर्ध संघीय संरचना, प्रतिबद्ध न्यायतंत्र, शक्तियों का वितरण, लिखित संविधान और संविधान की सर्वोच्चता। तो मुख्य विश-, मुख्य विशेषता नहीं है आपके भारतीय संविधान की, प्रतिबद्ध न्याय तंत्र, ऑप्शन बी। भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषताएं क्या क्या हैं? लिखित संविधान और संविधान की सर्वोच्चता, विभिन्न संविधानों से मूल तत्वों को ग्रहण करना, नम्यता अनम्यता का समन्वय, एकात्मक की ओर झुकाव, सरकार का संसदीय रूप, संसदीय संप्रभुता, न्यायिक सर्वोच्चता, एकीकृत एवं स्वतंत्र न्यायपालिका, मौलिक अधिकार, नीति निर्देशक तत्व एवं एक धर्मनिरपेक्ष राज्य, शक्तियों का विभाजन, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार एवं एकल नागरिकता। ये सभी आपकी विशेषताएं हैं संविधान की। प्रतिबद्ध न्यायतंत्र नहीं है, ठीक है, स्वतंत्र है। नेक्स्ट, निम्न में से क्या भारतीय नागरिकों को आर्थिक न्याय प्रदान करता है? निम्न में से क्या भारतीय नागरिकों को आर्थिक न्याय प्रदान करता है? मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य, राजनीति निर्देशक तत्व, या इनमें से कोई नहीं। तो राजनीति के निर्देशक सिद्धांत जो हैं ये आपके भारतीय नागरिकों को आर्थिक न्याय प्रदान करते हैं। ऑप्शन सी आपका राइट है।
नेक्स्ट, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों के आयोजन के लिए निर्देशित करता है? तो ग्राम पंचायतों का आयोजन आपका आर्टिकल 40 में दिया हुआ है। आर्टिकल 38 किससे संबंधित है? राज्य द्वारा सामाजिक कल्याण को बढ़ावा देना। 40 आपको बता दिया गया। 44 आपका समान नागरिक संहिता। 46 है आर्टिकल, समाज के कमजोर वर्गों एस सी एस टी के लिए शैक्षिक और आर्थिक हितों को बढ़ावा देना। तो यहाँ पर आपका ग्राम पंचायतों का गठन आर्टिकल 40 में है। नेक्स्ट, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का विचार किसने दिया था? बलवंत राय मेहता कमेटी ने, अशोक मेहता कमेटी ने, रॉयल कमीशन ने, इनमें से कोई नहीं। तो त्रिपंचती, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का विचार जो है बलवंत राय मेहता ने दिया था। भारत के प्रतिवर्ष 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। तो पंचायती राज दिवस आपका 24 अप्रैल को मनाया जाता है। 24 अप्रैल उन्नीस सौ बानबे को ही तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम लागू हुआ था। बलवंत राय मेहता समिति 1957 की संस्तुति पर त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई थी। इसमें तीन वर्ड हैं, तो त्रिस्तरीय पंचायती व्यवस्था, ठीक है। अशोक मेहता समिति 1977 में दो स्तर पर पंचायती राज की स्तुति की थी। तो अशोक मेहता में देख दो वर्ड हैं, तो ये दो स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का इन्होंने विचार दिया था। और त्रिस्तरीय का बलवंत राय मेहता, इसमें तीन वर्ड हैं, ऐसे याद कर सकते हैं, ठीक। ये आपकी 1957 की और ये 1977, तो ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा ए। नेक्स्ट, प्रतिरोध का एसआई मात्रक है फैराडे, ओम, वोल्ट, एम्पियर। तो प्रतिरोध का एसआई मात्रक है ओम। फैराडे आपका किसका है? विद्युत धारिता का है। वोल्ट आपका वोल्टेज का है या विद्युत विभव बोल सकते हैं। एम्पियर आपका विद्युत धारा का है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नींबू का खट्टा स्वाद इनमें से किसकी उपस्थिति के कारण होता है? Citric acid, acetic acid, oxalic acid, formic acid. तो नींबू का खट्टा स्वाद आपका सिट्रिक एसिड की वजह से होता है, ऑप्शन ए। एसिटिक एसिड आपका सिरका होता है, ऑक्सैलिक एसिड आपका टमाटर में होता है और फॉर्मिक एसिड चींटी के डंक में होता है।
तो यहाँ पर ऑप्शन आपका ए राइट हो गया, नींबू का खट्टा सिट्रिक एसिड के कारण होता है। नेक्स्ट, कर्कट जनक रसायन से होता है कार्सिनोजेनिक केमिकल कॉज, हृदय रोग, मधुमेह, कैंसर, दमा। इससे आपका कैंसर होता है। ऑप्शन सी आपका राइट है। नेक्स्ट, त्वचा की ऊपरी परत, ऊपरी सतह क्या कहलाती है? तो त्वचा की तीन लेयर होती हैं, तो सबसे ऊपरी सतह आपसे पूछिए तो एपिडर्मिस कहलाती है, बीच वाले डर्मिस और अंदर वाले इंडोडर्मिस। तो यहाँ पे ऊपरी सतह पूछिए तो एपिडर्मिस। वीडियो अच्छी लगी हो तो सभी लोग लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए चैनल को। Thank you.